Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारे मैथ्स के हाई लेवल क्वांट जो कि मेंस के लिए आता है उसका पार्ट फाइव। जैसा कि हर पार्ट में पाँच क्वेश्चन होते हैं तो इस पार्ट में भी पाँच क्वेश्चन ही होंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो हमारा पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, ये पार्टनरशिप और एस आई सी आई दोनों चैप्टर को मिक्स करके एक क्वेश्चन बनाया है। थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, मेंस में आपको लेंथी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, तो आपको उसके लिए प्रिपेयर रहना होगा। क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा लेंथी है। तो चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को solve. A man won rupees sixty thousand, ठीक है, उस एक बंदे ने सिक्सटी थाउजेंड रुपीज जीते हैं, कहीं से भी जीते हो हमें फर्क नहीं पड़ता। One fifth of which he deposited in bank. Sixty thousand का वन फिफ्थ क्या होगा, बारह हजार, यानी उसने बारह हजार जो है वो बैंक में जमा करा दिए। And gets compounded annually for two years, ठीक। वाइल ही पार्टनर्ड, अच्छा इधर लिख लेते हैं हम, time जो है टू ईयर का है सी आई पे। While he partnered with Q in a business with investment of rupees three thousand less than remaining money. देखिए साठ हजार में से उसने बारह हजार जो हैं वो लगा दिए बैंक में, तो बचे कितने, फोर्टी एट थाउजेंड। उन्होंने कहा three thousand less than remaining money, यानी इससे भी तीन हजार कम, तो फोर्टी एट से तीन हजार कम यानी फोर्टी फाइव थाउजेंड की बात चल रही है। तो ये फोर्टी फाइव थाउजेंड उसने क्या किए, उसने लगाए बिजनेस में, किसके साथ, क्यू के साथ, ठीक, ये चीज क्लियर हुई। तो उसने फोर्टी फाइव थाउजेंड लगा दिए बिजनेस में, ठीक है। इस पर्सन को हम क्या करते हैं, ए मान लेते हैं, चलो पी मान लेते हैं, पी क्यू हो जाएगा ना, पी क्यू साथ साथ वाले हैं, तो पी मान लिया, ठीक, पर्सन आ गया पी। नेक्स्ट आ गया after five months Q withdrew rupees forty five hundred, ठीक है, पांच मंथ तक क्यू ने एक अमाउंट के साथ काम किया, ठीक है, क्यू पी, पी ने फोर्टी फाइव के लगाए हैं और क्यू ने, एक मिनट इसको थोड़ा सा, पी क्यू, पी ने फोर्टी फाइव के लगाए हैं, क्यू ने एक्स अमाउंट के साथ पांच महीने काम किया, पांच महीने के बाद उसने कितने निकाल लिए, फोर्टी फाइव हंड्रेड निकाल लिए। इतनी चीज क्लियर हो गई, ठीक। आफ्टर, अच्छा टू मंथ्स आफ्टर विच, यानी इन पांच महीने के भी दो मंथ बाद, द मैन, यानी इस पी की बात चल रही है, increased his investment by ten percent. Forty five thousand का टेन परसेंट क्या होगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड, और यही इसने इंक्रीज किया, यानी कि फोर नाइन फाइव डबल जीरो जो है वो कर दी उसने अब की इन्वेस्टमेंट। पहले ये जो फोर्टी फाइव के की इन्वेस्टमेंट है, फोर्टी फाइव थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट, ये उसने कितने महीने चलाई, सात महीने। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा कि पांच महीने के भी दो महीने बाद, तो पांच महीने के दो महीने और ऊपर हो गए, यानी सात महीने तक पी ने फोर्टी फाइव थाउजेंड से काम किया और उसके बाद आ गया फोर नाइन फाइव डबल जीरो, ठीक।
अच्छा, and the share of profit of man after 1 year is इतना, which is 625 divided by 4 times of interest received from bank. ठीक है, अब इस लाइन को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपने ये चीज़ जो अभी तक हमने लिखी है ये आपने अपनी कॉपी पर नोट कर ली, क्योंकि इसको मैं अब हटाने वाला हूँ, ठीक। सो, अब इन्होंने कहा कि बंदे को प्रॉफिट कितना हुआ है, जो पी है उसको प्रॉफिट कितना हुआ 37500। तो 37500 किसके बराबर है, 625 by 42 times of interest received from bank, यानी ये किसके बराबर है, 625 by 42 of interest received from bank. जैसा उन्होंने स्टेटमेंट में कहा हमने एज it is यहां पर नोट डाउन कर दिया, कुछ एक्स्ट्रा नहीं कहा। उन्होंने कहा ये जो 37500 है ये 625 डिवाइडेड बाय 42 ऑफ इंटरेस्ट है जो कि उस बंदे को बैंक से मिला, तो हमने वही चीज लिख ली। ठीक है, आप कर लेते हैं इसको सॉल्व। जब आप इसको सॉल्व करोगे, पूरी कैलकुलेशंस वगैरह करोगे, आपका इंटरेस्ट आएगा कितना, 2520 का। ये आ रहा है आपका इंटरेस्ट। ये किस पे मिला है आपको इंटरेस्ट, ये उस अमाउंट पे मिला है जो बैंक में डिपॉजिट की थी। तो क्वेश्चन के स्टार्टिंग में हमने 60,000 में से कितना अमाउंट बैंक में डिपॉजिट किया था, 60,000 का 1/5, यानी कि 12,000 रुपए हमने बैंक में जमा किए हुए थे। क्लियर ये चीज। अब देखिए प्रिंसिपल आ गया हमारा 12,000, इंटरेस्ट आ गया हमारा, अ, 2520 जो कि ये है, time था हमारा 2 इयर्स का, अमाउंट आ गई हमारी इसका और इसका सम। अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट ना, कंपाउंड इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं। तो अमाउंट आ गया, ये अमाउंट आ गया हमारा 14520। इतनी चीज क्लियर होगी। अब हम बेसिक फॉर्मूला लगा लेते हैं। यहाँ आपको जैसे सॉल्व करना है, आप, अ, किसी और मेथड से अगर आपने कुछ सीखा है उससे भी कर सकते हैं। मैं पहले एक, एक बेसिक फॉर्मूले से कर लेता हूँ क्योंकि मेरे को कैलकुलेशंस ईजी लग रही हैं। ठीक है, बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, amount is equals to principal 1 plus rate upon 100 की पावर time. ये होता है बेसिक फॉर्मूला। तो इसमें हम फिल कर देते हैं। अमाउंट है हमारा 14520 is equals to principal है 12,000, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 1 प्लस रेट हमें निकालना है, ठीक है, रेट अपॉन 100, time है हमारा 2 साल का। क्लियर। अब इसको थोड़ा मैं क्लियर से लिख देता हूँ। 14520 इज इक्वल्स टू 12,000 1 प्लस रेट निकालना है हमें अपॉन time है 2 साल का। इसको इधर ले जाते हैं। देखिए एक चीज मैं आपको बता दूं, हमारी ये है क्वांट। क्वांट का मतलब है कि पॉइंट्स में आपका कभी आंसर नहीं आएगा। तो डेफिनेट सी बात है, जब ये इस तरफ जाएगा हमारे पास आएगा 14520 divided by 12,000 is equals to 1 plus R divided by 100 का स्क्वायर। तो ये जो स्क्वायर जब इन पे लगेगा ये रूट हो जाएंगे। इतनी चीज क्लियर है। आपको बस वो चीज ढूंढनी है कि ये रूट इस तरीके से बने कि कोई डेसिमल में वैल्यू ना आए। ठीक है, तो हम इसको काटना शुरू करते हैं। अ, इसको काटा हमने फोर के टेबल से। तो नीचे आ गया फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, अच्छा पहले जीरो जीरो हटा देते हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, जीरो जीरो, ठीक, ऊपर आ गया फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेंटी फाइव, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्लियर। अब थ्री से भी काट सकते हैं इसको, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, नीचे आ गया वन जीरो जीरो। तो आप देख सकते हैं कि अब ये वाला जो इस पे अगर हम रूट लगा दें तो हमारी जो एग्जैक्ट वैल्यूज़ हैं वो आ सकती हैं, ठीक है। हमने जो इसका स्क्वायर था ये रूट बना दिया ये वाला, ठीक। अब 121 किसका रूट होता है, 11 का, और 100 किसका रूट होता है, 10 का स्क्वायर होता है, सॉरी, ठीक है। 100 किसका स्क्वायर होता है, 10 का, तो 100 का रूट क्या होगा, 10। तो यहाँ पर आ गया one plus R upon hundred, ठीक है। ये वन इधर जाएगा माइनस होगा, तो eleven by ten minus one is equals to R upon hundred, तो one upon ten is equals to R upon hundred, हमारा रेट आ गया टेन परसेंट का। तो हमारा रेट आ गया टेन परसेंट जो कि इधर दिख रहा है और इधर दिख रहा है, ठीक है। हमारा ऑप्शन बी हो गया एलिमिनेट। अब काम करते हैं हमारा जो आगे का क्वेश्चन कह रहा है उस पर। अभी तक हमने जो हमारा सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट वाला पार्ट था वो खत्म कर लिया। अब हम खत्म करेंगे हमारा पार्टनरशिप वाला पार्ट और हमारा फाइनल आंसर आएगा। मैंने आपको पहले ही बताया क्वेश्चन लेंथ ही हो जरूर होगा पर मुश्किल नहीं होगा, ठीक। अब हम आ जाते हैं अपने पार्ट पे। इन्होंने कहा है कि find the amount invested by Q if the total profit from the business is इतना। अब देखिए टोटल प्रॉफिट कितना है, eight seven four double zero, इसमें से पी का प्रॉफिट कितना है, ये दिया हुआ है three seven five double zero, तो क्यू का प्रॉफिट कितना होगा, इन दोनों की सब्ट्रैक्शन four nine nine double zero, clear. अगर हम इनकी रेशियो निकालने, P is to Q के प्रॉफिट की रेशियो क्या आएगी, three seventy five is to four ninety nine, ठीक। ये चीज़ हमने लिख ली। अब आ जाते हैं हमारे उस पार्ट पे जहां पर हमने इनकी पार्टनरशिप वाला पार्ट शुरू किया था। आपको ये रेशियो याद रखनी है, ठीक, three seventy five is to four ninety nine आपने अपनी कॉपीज पर लिख लिया होगा अभी तक, तो अच्छी बात है, ठीक। मैं अब ये हटाने जा रहा हूँ। हमने जब पार्टनरशिप वाला पार्ट शुरू किया था हमने वहां पे लिखा था P is to Q, P ने फोर्टी फाइव थाउजेंड से सात महीने काम किया था, फिर फोर नाइन फाइव जीरो जीरो से पाँच महीने काम किया होगा। वहीं क्यू ने पाँच महीने काम किया था एक्स अमाउंट के साथ और एक्स माइनस फोर्टी फाइव हंड्रेड के साथ सात महीने काम किया था। अब अगर हम इनका टोटल कर दें, यानी इसकी मल्टीप्लिकेशन इसकी मल्टीप्लिकेशन थोड़ी लेंथी होगी, पर जब मल्टीप्लिकेशन करने के बाद एडिशन करेंगे हमारे पास आएगा five six two five double zero P का, और क्यू का आ जाएगा हमारे पास twelve x minus three one five double zero. ये चीज़ें आपने खुद कैलकुलेट करनी है, ठीक है। कैलकुलेशन जितनी ज़्यादा करोगे आपकी सिंप्लीफिकेशन उतनी स्ट्रांग होगी। अब मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि इन दोनों की रेशियो जो हमने अभी अभी पीछे निकाली वो क्या थी, three seventy five is to four ninety nine, यानी थ्री सेवेंटी फाइव की ये वैल्यू है, इससे वन की वैल्यू आएगी, फिर हम फोर नाइन्टी नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर नाइन्टी नाइन की टोटल वैल्यू आएगी जिसको हम इक्वेट करेंगे इससे।
ठीक, ये चीज समझ आई। अभी मैंने सिर्फ हवा में बताई है, मैं ये चीज करके बताऊंगा। देखिए 375 की वैल्यू है 562500, तो 1 की वैल्यू जब आप पूरा काटोगे इसको 5 के टेबल से या 25 के टेबल से, दोनों से कट सकता है, तो जब आप पूरा एंड तक लेके जाओगे 1 की वैल्यू आएगी 1500। ठीक है, अगर 1 की वैल्यू यहां पर 1500 है तो 499 की वैल्यू क्या होगी, 499 की वैल्यू होगी 499 इंटू 1500, जिसका आंसर आता है 748500। अब ये 748500 किसका प्रॉफिट आया है, सॉरी किसकी इन्वेस्टमेंट आई है। जैसे ये 562500 पी की इन्वेस्टमेंट थी जिसको हमने इससे कंपेयर किया, तो ये वैल्यू इसकी आई है, और ये 499 किसकी इन्वेस्टमेंट है, 499 है क्यू की इन्वेस्टमेंट। यानी अगर मैं इस 748500 को 12x minus 31500 से कंपेयर कर लूं तो हमारा आंसर आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। तो 12x minus 31500 is equals to 748500, ठीक, x की वैल्यू आ जाएगी 65,000 और हमारा x जो है वो आ जाएगा। ठीक है, ये जब आप पूरा सॉल्व करोगे x की वैल्यू 65,000 आएगी। ये सारी कैलकुलेशन आपको खुद करनी है, मैं बार बार बता रहा हूं। ठीक, तो हमारा फाइनल आंसर क्या आया, 10% आया था हमारा रेट, और x जो आया हमारा आया सिक्स फाइव जीरो ट्रिपल जीरो, जो कि है हमारी Q की इन्वेस्टमेंट। ठीक है, Q की इन्वेस्टमेंट, तो ऑप्शन सी आ गया हमारा फाइनल आंसर। लेंथी था, मैं मानता हूं डेफिनेटली लेंथी था, कैलकुलेशंस ज्यादा थी, आपको 3 से 4 मिनट लग जाएंगे इस क्वेश्चन को निकालने में, पर मेंस में ज्यादा क्वेश्चन मैथ्स के होते भी नहीं है। एवरेज अटेम्प्ट 11, 15, 16, 20, 20 के ऊपर मैंने आज तक किसी को देखा नहीं मेंस में अटेम्प्ट करते हुए। एक क्वेश्चन पकड़ो, time लगा लो बेशक, पर उसको अच्छे से और ठीक से करो। ठीक, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है। तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है ratio of milk and water in mixture of 90 litre is seven is to two. ठीक, if some amount of mixture is replaced by water, कुछ अमाउंट हमने निकाला मिक्सचर का, वो भी सेवन इज टू टू की रेशियो में निकलेगा, और वो 90 माइनस एक्स आ गया। अब इसमें यही एक्स यूनिट जो है वो पानी डला, ठीक है, तो हमारा ratio of milk and water becomes five is to two. Clear होगा, पानी डला, ठीक है, तो हमारी रेशियो हो गई फाइव इज टू टू। अब ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना होता है, देखिए हमने क्या किया था, 90 में लिखा था सेवन इज टू टू, फिर एक्स निकाला था सेवन इज टू टू, ठीक है, 90 माइनस एक्स आ गया था हमारा सेवन इज टू टू, फिर इस मिक्सचर में एक्स लीटर ही वाटर ऐड होना था तो हमारा फाइनल आ जाना था फाइव इज टू टू। ठीक, अब ये फाइव इज टू टू, देखो 90 माइनस एक्स में जब आप वापस एक्स ऐड करोगे, बेशक पानी ही सही, तो वो वापस 90 बन जाएगा, यानी ये मिक्सचर भी 90 लीटर का ही होगा। अब हम इसे सॉल्व करना शुरू करेंगे। क्या करते हैं, हम कोई एक क्वांटिटी उठा लेते हैं, ठीक है, पानी ही उठा लेते हैं क्योंकि पानी की ही सब्ट्रैक्शन और एडिशन हो रही है ना, तो पानी उठा लेते हैं। पानी कितना है, इस वाले में है 2। अच्छा, अब टोटल मिक्सचर कितना है, 9, ठीक है, सेवन प्लस टू यूनिट्स हो गया नाइन यूनिट्स। नाइन यूनिट्स की वैल्यू है नाइन्टी, वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी नाइन्टी बाय नाइन और टू यूनिट की वैल्यू आ जाएगी ninety by nine into two. ठीक, अगर हम इसमें से वाटर उठाएँगे तो टू बाय नाइन यानी two by total mixture into ninety, यही चीज बन रही है ना यहाँ पर। तो हम इसी के बेसिस पे अब अपना सारा आगे का सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले हमारे पास वाटर कितना था, टू था वाटर, टोटल मिक्सचर था नाइन और नाइन्टी था हमारा टोटल मिक्सचर। ठीक है, अब इन्होंने क्या किया, एक्स लीटर निकाल दिया। ठीक है, इसमें एक्स लीटर में वाटर कितना निकलेगा, वही टू निकलेगा बाय नाइन एक्स में से। फिर क्या किया इन्होंने, एक्स लीटर ही पानी ऐड किया, एक्स लीटर पानी ऐड हुआ है, कोई और रेशो नहीं आएगी इसमें। ठीक है, इसमें टू बाय नाइन या कुछ भी रेशो नहीं आएगी। जब उन्होंने वापस एक्स लीटर पानी ऐड किया तो हमारा फाइनल मिक्सचर आया। फाइनल मिक्सचर में वाटर कितना था, वही टू यूनिट ही था, और टोटल मिक्सचर कितना है, फाइव प्लस टू सेवन यूनिट। ठीक है, अब यूनिट्स में सेवन यूनिट था और असली में टोटल मिक्सचर वापस कितना हो गया था, जब हमने ये एक्स वापस नाइन्टी माइनस एक्स में ऐड किया वो हो गया था नाइन्टी लीटर, तो वो नाइन्टी लीटर हमने यहां पर लिख दिया। ठीक है, अब मैं ये इक्वेशन दिखाता हूं आपको, बाकी सब हटा देता हूं। सो ये आ गई हमारी इक्वेशन। अब क्या करते हैं, हम एक्स वाली टर्म एक साइड रहने देते हैं, दूसरी टर्म दूसरी साइड ले जाते हैं। तो ये हम ले जाएंगे इस side, two by seven of ninety minus two by nine of ninety is equals to x minus two x by nine. ठीक, ये चीज आ गई। अच्छा, अब इधर फोकस कीजिए, ऊपर अगर हम टू इंटू नाइन्टी कॉमन ले ले, हमारे पास क्या बचा, one by seven minus one by nine. इतनी चीज क्लियर है। तो टू बाय नाइन्टी डिनोमिनेटर में आ गया nine into seven, nine minus seven is equals to nine x minus two x हो गया सेवन एक्स, तो seven x by nine. Clear, nine से हमने नाइन काट दिया। अब हमारे पास क्या आया, ये सेवन नाइन माइनस सेवन आ गया हमारे पास टू, ये टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया बन गया फोर, और फोर इंटू नाइन्टी हो गया हमारे पास नाइन फोर थ्री सिक्सटी। न्यूमिनेटर हमारा सारा सॉल्व हो गया। अब डिनोमिनेटर की बात करते हैं, ये नाइन तो कट गया, बचा क्या सेवन, डिनोमिनेटर भी आ गया, is equals to seven x. Clear, इतनी चीज क्लियर होगी। तो जब ये सेवन इधर जाएगा हमारे पास आ जाएगा three sixty divided by forty nine is equals to x. ठीक है, मैं आपको ऑप्शन से ही बता देता हूँ। फोर्टी नाइन कहाँ आ रहा है डिनोमिनेटर में, फोर्टी नाइन आ रहा है एक यहां एक यहां। ठीक, forty nine into ten four ninety plus seventeen, तो फोर नाइनटी प्लस सेवनटीन तो फाइव हंड्रेड की रेंज में चला गया, पर हमारा आंसर किस में है, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी में, जो हमारा न्यूमिनेटर है थ्री हंड्रेड सिक्सटी है, फाइव हंड्रेड में तो जा ही नहीं रहा। तो यानी हमारा ऑप्शन ई जो है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। फोर्टी नाइन इंटू सेवन कर लेना, उस पर सेवनटीन ऐड कर लेना, आपका थ्री सिक्सटी ही आएगा। ठीक, ये हुआ हमारा सोल्यूशन खत्म।
A milkman mixed two solution A and B of milk and water. अब देखिए एक सॉल्यूशन है ए, इसमें है मिल्क एंड वाटर, एक सॉल्यूशन है बी, इसमें है मिल्क एंड वाटर। ए जो है वो 4 यूनिट्स का मिक्स हो रहा है और बी जो है वो 5 यूनिट्स का मिक्स हो रहा है। क्लियर, फोर इज टू फाइव। अच्छा, मिल्क एंड वाटर की रेशियो नहीं है फोर इज टू फाइव, ये कह रहे हैं दो सोल्यूशन है ए और बी, उनकी जो है जिसमें उनमें मिल्क एंड वाटर है, और ए और बी को फोर इज टू फाइव की रेशियो में, अ, मिक्स किया जा रहा है। इतनी चीज क्लियर होगी। Then a new solution is obtained in which concentration of milk is 75%। Milk जो है अगर सी सपोज कर लेते हैं, मिल्क और वाटर, मिल्क अगर 75% है तो वाटर 25% होगा, यानी यहाँ पर थ्री इज टू वन की बात चल रही है सी में। क्लियर है, इतनी चीज क्लियर। अब देखिए एलिगेशंस में क्या होता था, जब भी दो मिक्सचर्स को हम मिक्स करते थे और उससे एक नया मिक्सचर बनता था तो उसमें हम एलिगेशन लगाते थे। आपको दिख रहा है यहाँ पर एक सॉल्यूशन ये है, दूसरा सॉल्यूशन ये है, इसको मिक्स करने से हमारा ये वाला सॉल्यूशन बन रहा है, तो इसमें डेफिनेटली लगेगा एलिगेशन। अब हमारे पास सी की तो रेशियोज हैं, पर ए की तो मिल्क और वाटर की रेशियोज हैं ही नहीं, तो हम कैसे लगाएँगे एलिगेशन, है ना, मुश्किल है ना। तो अब देखते हैं ए और बी की कहीं से हमें रेशियोज मिल जाएँ। If in 5 litre of solution A the quantity of water is 2 litre, 5 litre में अगर वाटर 2 लीटर है तो मिल्क कितना है, 3 लीटर, ठीक है, ये आ गई हमारी ratio. Then in 15 litre of solution B the quantity of milk, अभी बी का हमें निकालना है, ठीक है, बी का हमें कुछ नहीं पता। हम क्या करते हैं, कोई एक क्वांटिटी पकड़ लेते हैं, ठीक है, इसको मैं थोड़ा साफ से बना देता हूं। सो हमारा ये बन गया, ठीक। अब क्या करते हैं हम इसमें से कोई एक क्वांटिटी, हमने बताया ना, मैंने आपको कितनी बार बताया कि हमें सेम क्वांटिटी उठानी है, ठीक है। तो 3 उठा ली हमने मिल्क की, ठीक, 3 बाय टोटल कितना मिक्सचर है 5, ये आ गया ए में। अब बी की बात करें तो एम ही रखते हैं, और सी की बात करें थ्री बाय फोर, इतनी चीज क्लियर होगी। तो करते हैं, अच्छा three by four minus three by five एक तरफ आया, ठीक है, इससे हमने इसको माइनस किया तो यानी इससे हम इसको माइनस करेंगे, एम माइनस थ्री बाय फोर एक तरफ आया, ठीक है, इनकी रेशियो क्या है फोर इज टू फाइव, तो वही लिख लेते हैं, m minus three by four divided by three by four minus three by five is equals to four is to five की रेशियो में ये मिक्स हो रहे हैं, तो four m minus three divided by four divided by three common लिया, five minus four divided by four into five, ठीक, is equals to four five, इससे ये गया, ठीक। अच्छा अब हमारे पास क्या आ गया, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होके बन जाएगा ट्वेंटी एम माइनस फिफ्टीन और ये क्रॉस मल्टीप्लाई होके बन जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व डिवाइडेड बाय फाइव, ठीक है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, अच्छा ये फाइव माइनस फोर तो वन ही बन जाएगा, तो मल्टीप्लीकेशन में तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और डिवाइडेड बाय ये फाइव, ये दो टर्म्स आ गई हमारे पास, ठीक। Twenty m minus fifteen is equals to twelve by five, ये वापस क्रॉस मल्टीप्लाई होगा। Hundred m minus seventy five is equals to twelve, hundred m is equals to सात आठ एटी सेवन, तो एम आ गया एटी सेवन बाय हंड्रेड। अब इस एम का मतलब क्या है, जैसे हमने स्टार्टिंग में लिया था ना थ्री बाय फाइव था ए में, है ना, थ्री था जिसमें से मिल्क, फाइव था इसमें से टोटल, तो वही चीज बी में आएगी। बी में एटी सेवन आ जाएगा मिल्क और नीचे वाला आ जाएगा हमारा टोटल। अगर मिल्क है हमारे पास एटी सेवन तो हमारे पास वाटर कितना होगा थर्टीन, तभी तो इन दोनों का सम जो है वो कितना बनेगा हंड्रेड, ठीक। अब इन्होंने कहा है कि पंद्रह लीटर के सोल्यूशन में क्या होगा। देखिए बी में क्या है, सौ लीटर में एटी सेवन है हमारे पास मिल्क, तो एक लीटर में एटी सेवन बाई हंड्रेड हो जाएगा हमारा मिल्क। इन्होंने पूछा पंद्रह में कितना होगा, तो पंद्रह से मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव ट्वेंटी ज़ा, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास वन की वैल्यू आएगी वन थ्री पॉइंट जीरो फाइव। ये one three point zero five क्या है, लीटर। अगर हम मिलीलीटर में इसको कन्वर्ट करना चाहें तो क्या बन जाएगा, one three zero five zero millilitre. Clear. तो इन्होंने आंसर भी हमारा मिलीलीटर में ही पूछा है, तो वन थ्री जीरो फाइव जीरो आ गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक। ये वाला पार्ट समझ आया जो मैंने अभी अभी किया, ये एक बार मैं फिर बता देता हूँ, ये थोड़ा मुश्किल पार्ट है। देखिए हमने टोटल कितना सोल्यूशन बनाया था, हंड्रेड, ठीक है। अब इन्होंने कहा कि हंड्रेड लीटर में मिल्क कितना है, हमें यहां दिख रहा था एटी सेवन लीटर, तो हमने लिखा कि हंड्रेड लीटर में है एटी सेवन लीटर हमारा मिल्क। नेक्स्ट एक लीटर में हमारा मिल्क कितना होगा, एटी सेवन बाय हंड्रेड। इन्होंने पूछा है कि बताओ पंद्रह लीटर में कितना मिल्क होगा, तो इस टर्म को हमने पंद्रह से मल्टीप्लाई किया जिसका आंसर आया थर्टीन पॉइंट जीरो फाइव लीटर। इन्होंने मिलीलीटर में पूछा है तो हमने इसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, हमारे पास आ गया one three zero five zero millilitre. Next question time and work chapter का लग रहा है, हाँ बिल्कुल उसी का ही है। Project has been done under the leadership of बकवास। He hired total 72 workers to complete the project. 72 workers लिए, out of which 32 are female. तो 32 अगर फीमेल हैं, मेल होंगे इसमें 40, ठीक।
फीमेल और मेल, हाँ पूरे क्वेश्चन में फीमेल और मेल ही है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ ना फीमेल और मेल, तो पूरे क्वेश्चन में फीमेल और मेल ही है, चिल्ड्रन नहीं है इनमें, ठीक है। 32 फीमेल है तो मेल हो गए हमारे 40। All the females who work in the project can complete a work in 40 days. अब देखिए ये time एंड वर्क चैप्टर का क्वेश्चन है। time एंड वर्क चैप्टर में मैंने आपको एक फॉर्मूला कराया था M D H upon W वाला, ठीक। तो उसी फॉर्मूले पे ये क्वेश्चन होना है। इन्होंने कहा जितनी भी फीमेल हैं, यानी 32 फीमेल जो हैं, तो इसको एफ लिख देते हैं फीमेल के लिए, ये काम खत्म कर रही हैं कितने दिन में, 40 दिन में अपना काम खत्म कर रही हैं, ठीक। साथ ही जितने मेल हैं, यानी कि जितने मेल हैं वो अपना काम खत्म कर रहे हैं 35 डेज में। तो अब इन दोनों को इक्वेट कर देते हैं। तो जब हमने इक्वेट किया 40 से 40 गया, हमारा फीमेल अपॉन मेल आ रहा है 35 बाय 32, ठीक है, ये आ गई इनकी एफिशिएंसी। अच्छा, अब नेक्स्ट चीज इन्होंने क्या की है, in how much time 70 male and 64 female. तो 70 मेल, मेल की एफिशिएंसी क्या है 32 and 64 female can finish the work in number of days. D मान लिया हमने नंबर ऑफ डेज, तो इसको थोड़ा साफ से लिख देते हैं। तो हमने लिख लिया कि 70 मेल जिनकी एफिशिएंसी है 32 प्लस 64 फीमेल जिनकी एफिशिएंसी है 35, ये नंबर ऑफ डेज डी में काम खत्म कर रहे हैं। तो टोटल काम कितना है, ये जो दो इक्वेशंस थी हमारी, इनमें से कोई भी एक इक्वेशन उठा लो वो टोटल काम ही कर रही है। तो हमने उठा लिया 32। फीमेल कितनी है, फीमेल का है ये जो एफ है, इसमें ये वैल्यू पुट होगी 35 की, क्योंकि ये उसकी एफिशिएंसी है, इंटू 40 क्योंकि ये 40 डेज में काम खत्म कर रही है। तो इनको इक्वेट कर लेंगे, 70 इंटू 32, हमारा 70 इंटू 30 हो गया 2100 और 70 इंटू 2 हो गया 140, यानी कि 2240। तो 72, 70 इंटू 32 आ गया हमारा 2240। वैसे ही 64 इंटू 35 भी हमारा आना है 2240, यानी टोटल काम हो गया हमारा 4480। 4480 into D is equals to 32 into 35 into 40। तो इससे ये गया, 4 से काटते हैं 112, 2 से काटा यहाँ पर आ गया 16, 2 से काटा 5 56, 8, 28, 4, 14, 2, 7। तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव इंटू टू आ गया हमारे पास टेन डेज। तो टेन डेज हमारा कहां पर है, ऑप्शन बी। ठीक है, मैं आपको इक्वेशन बना देता हूं, ठीक है, फिर से एक, एक बार इक्वेशन दिखा देता हूं, आप सॉल्व खुद करना। हमारी इक्वेशन थी four four eight zero into D is equal to thirty two into thirty five into forty. जब आप इस पूरे को सॉल्व करोगे हमारे पास डेज आ जाएंगे टेन डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अच्छा, a birthday party was organised for one fifty people, ठीक है, such that average cost of food per plate is rupees इतनी। अब देखिए, अगर आप एक बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज करते हो, आप एक बजट लेके चलते हो, सपोज कर लो आपने मान, आपने कहा कि मेरे, आ, मेरा टोटल बजट जो है वो मेरा होगा दो हज़ार रुपये का, ठीक है, और मेरे दस फ्रेंड आएंगे, तो आप क्या कहोगे कि आपके दस फ्रेंड आ रहे हैं, दो हज़ार का टोटल बजट है, यानी पर बंदे पे आप दो सौ रुपये का खर्चा करोगे, उससे ज़्यादा का खर्चा नहीं करोगे क्योंकि आपका बजट ऊपर चला जाएगा। अब क्या हो रहा है कि दस बंदे नहीं आ रहे, दस के बजाय सिर्फ आठ ही आए, ठीक है। अब आप कहोगे यार अब इनको दो सौ दो सौ रुपये का क्यों देना, अब तो मेरे पास आठ ही बंदे हैं और जबकि मेरा बजट जो है वो है दो हज़ार का। तो ऐसा करते हैं कि हम जो पर हेड दो सौ रुपीज खर्च रहे थे, अब हम ज्यादा रुपीज खर्च देते हैं। कितने ज्यादा रुपीज, two thousand by eight rupees. तो वही चीज है हमारे क्वेश्चन में, डेढ़ सौ लोगों के लिए one eight four zero rupees का जो था बजट था। डेढ़ सौ लोगों से अगर one eight four zero rupees को जो वन एट फोर जीरो हर एक बंदे पे खर्च हो रहा है, तो टोटल डेढ़ सौ लोगों पे जब खर्च होगा हमारा टोटल बजट आ जाएगा। ये टोटल बजट है, ठीक। इन्होंने कहा अब डेढ़ सौ नहीं आ रहे, अब कुछ लोग कम आ रहे हैं, तो जिसकी वजह से उन्होंने क्या कहा कि अब अठारह सौ चालीस नहीं, हम एक सौ साठ रुपए पर प्लेट बढ़ा देते हैं, तो दो हजार रुपए से बजट में इंक्रीज होगा, ठीक है। तो टोटल बजट आ गया। अब ये बजट और ये बजट तो सेम ही रहा क्योंकि बंदे कम हुए, हमने बजट बढ़ा दिया, तो ओवरऑल बजट जो है वो सेम ही रहा, क्योंकि बजट जो बढ़ा है वो पर पर्सन बढ़ा है, तो ओवरऑल बजट सेम रहा। जब जो दो चीजें सेम होती है तो हम इक्वेशंस को इक्वेट कर देते हैं, ठीक। सॉल्व करते हैं। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर ज़ा सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो one thirty eight is equals to one five zero minus x, तो एक्स की वैल्यू आ गई बारह, ठीक है। और बारह ये कौन है, ये वो लोग हैं जो कम आए हैं, जो मतलब जिन्होंने अटेंड ही नहीं की पार्टी। तो हमारे क्वेश्चन में भी यही पूछा है कि किन्होंने अटेंड नहीं की। वन थर्टी एट वो लोग हैं जिन्होंने अटेंड की है, बारह वो लोग हैं जिन्होंने अटेंड नहीं की। कंफ्यूज मत होना। इसी के साथ हमारा पार्ट फाइव भी होता है खत्म। आज के क्वेश्चंस मजेदार थे, बड़े थे, ट्रिकी थे और ट्रिकी के साथ साथ लेंथी भी थे। सबसे बड़ी बात, कैलकुलेशंस हैवी थी, कंसेप्ट्स थोड़े लंबे लंबे थे। तो आज का पार्ट मेंस के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो ख़त्म करते हैं अपनी वीडियो को यहीं। Thank you so much.